हेलो चिल्ड्रन, कुसुम मैम की ऑनलाइन क्लास में आपका स्वागत है। प्यारे बच्चों, आज हम दूसरी कक्षा की हिंदी की पाठ्यपुस्तक झिलमिल का पाठ पाँच, संगति का फल को अच्छी तरह से रीड करना भी सीखेंगे और इसमें जितने भी क्वेश्चन आंसर हैं, अदर एक्टिविटीज है, सब अच्छी तरह से समझेंगे। और संगति का फल एक बहुत ही मज़ेदार कहानी है बच्चों। ये एक राजा की कहानी है और राजा के साथ साथ दो तोते, यानी जिनका नाम, एक का नाम सुगा है और दूसरे का नाम फुगा है, तो इन तीनों की कहानी है। बड़ी इंटरेस्टिंग कहानी है, इसको सभी बच्चे ध्यान से सुनेंगे और वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक पूरी देखेंगे और पूरी अच्छी तरह से सुनेंगे। एक और बात बच्चों, अगर आप अभी तक मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी करें और साथ में दिए बेल आइकन को जरूर प्रेस करें। और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक भी करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करें। ये पाठ पढ़ना जो है बच्चों सबको आना चाहिए। अगर हम पाठ को अच्छी तरह से पढ़ना सीख जाएंगे तो एग्ज़ाम में जितने भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो हमेशा पाठ में से ही आते हैं और हम उन सभी क्वेश्चंस के आंसर बड़ी इजीली दे पाएंगे। तो देखिए, आज हम शुरुआत करते हैं पाठ पाँच, संगति का फल। यहाँ से एक राजा था, वह जंगल में घूमने गया। घूमते घूमते वह रास्ता भूल गया। वहां उसे एक गुफा दिखाई दी। गुफा के पास बरगद का एक पेड़ था जिस पर एक तोता रहता था। राजा को देखकर वह चिल्लाने लगा, पकड़ो पकड़ो, मत जाने दो, पकड़ो पकड़ो, मत जाने दो। तोते की यह बात राजा को अच्छी नहीं लगी। राजा आगे बढ़ गया। तोता कुछ दूर तक राजा के पीछे पीछे उड़ता रहा। अब देखो बच्चों, यहाँ पर एक तस्वीर दे रखी है, है ना? देख रही है ना? सभी बच्चे इस तस्वीर को ध्यान से देखो। क्या नजर आ रहा है आपको इस तस्वीर में? हम्म, यहाँ पर एक राजा है, है ना? और वो कहाँ पर बैठा है बताओ? वो घोड़े के ऊपर बैठा है। और कहाँ पर घूमने गया राजा? कहाँ के लिए निकला था? जंगल के लिए, है ना? और वो जंगल में घूमने गया था। अब मुझे ये बताओ कि जब घूमते घूमते रास्ता भूल गया तो उसको क्या दिखाई दी थी? हाँ, एक गुफा दिखाई दी थी। यहाँ पर देखो, ये रही गुफा और गुफा के पास एक बरगद का पेड़ था। ये देखो, ये रहा बरगद का पेड़ और इसके ऊपर ये एक तोता बैठा है, है ना? और राजा को देखते ही ये चिल्लाने लग गया कि पकड़ो पकड़ो, मत जाने दो। तो फिर राजा को ये बात अच्छी नहीं लगी और राजा यहाँ पे नहीं रुका और वो आगे चल दिया। अब देखिए आगे क्या होता है।
राजा एक आश्रम में पहुंचा। आश्रम बहुत ही सुंदर था। वहां भी उसे एक तोता मिला। राजा को देखकर वह मधुर एवं विनम्र आवाज में बोला, श्रीमान जी, आपका स्वागत है, बैठिए, पानी पीजिए और खाना खाइए। तोते की आवाज सुनकर कुटिया में से एक साधु बाहर आए। राजा ने साधु को प्रणाम किया। साधु ने राजा को आशीर्वाद दिया और आदर सहित बैठाया। राजा ने साधु से पूछा, महोदय, आज मैंने दो तोते देखे, दोनों का स्वभाव अलग अलग था। राजा की बात सुनकर साधु मुस्कुराया और बोला, यह संगति का फल है। दोनों तोते सगे भाई है, एक का नाम सुग्गा है, दूसरे का नाम फुगा है। यहाँ पर देखो, एक बार पहले इस चित्र को देखो बच्चों। हाँ, यहाँ पर क्या नजर आ रहा है आपको? हम्म, बताओ। एक आश्रम भी दिखाई दे रहा है और यहाँ पर राजा बैठे हैं और ये है साधु, है ना? और राजा का घोड़ा कहाँ पर है मुझे ये बताओ। ये रहा, है ना? और तोता कहाँ पर है, ढूंढ कर बताओ मुझे। हम्म, ये रहा तोता। और इस तोते का नाम क्या है पता है? इस तोते का नाम है सुग्गा। और जब राजा पहले वाले तोते के पास गया था तो उस तोते का क्या नाम था पता है? उस तोते का नाम था फुगा और इसका नाम है सुग्गा। अब राजा ने जब साधु से पूछा कि मुझे दो तरह के तोते मिले और दोनों का स्वभाव अलग अलग था, तो राजा की बात सुनकर साधु मुस्कुराने लग गया और उसने कहा कि ये तो संगति का फल है। तो अब यहाँ पर साधु दोनों तोते की कहानी बताने लग गया और कहा कि ये दोनों तोते सगे भाई हैं, एक का नाम सुगा है और दूसरे का नाम फूगा है। अब आगे देखो, आगे फिर उसने कहा कि वे दोनों मेरे पास ही थे। फूगा को डाकू ले गए, वह उनके साथ रहता है, उनकी बोली बोलता है। सुगा मेरे साथ रहता है और मेरी बोली बोलता है। यह सुनकर राजा बोला, मैं समझ गया संगति का फल क्या होता है। तो बच्चों, अब मुझे बताओ, आप समझे कि संगति का फल क्या होता है? हम्म, हाँ, हम ये समझे कि अच्छी संगति का फल अच्छा होता है और बुरी संगति का फल बुरा होता है। अगर हम अच्छी संगति में रहेंगे तो अच्छे बच्चे बन जाएंगे, है ना? और अगर हम बुरी संगति में रहेंगे तो बताओ कैसे बच्चे बनेंगे? बुरे बच्चे बनेंगे। और जब बुरे बच्चे बनते हैं तो किसी को भी पसंद नहीं होता, है ना? कोई हमें पसंद नहीं करेगा। इसलिए सभी बच्चों को अच्छी संगति में रहना है और अच्छे बच्चे बनने की कोशिश करनी है।
अब आगे देखिए, आगे है इसका अभ्यास, और अभ्यास में हमें सबसे पहले क्या दे रखे हैं? शब्दार्थ। आइए शब्दों के अर्थ जानें। संगति, संगति का मतलब होता है साथ। कुटिया यानी कि झोपड़ी। प्रणाम यानी कि नमस्कार। मधुर, मधुर का मतलब होता है मीठी। फल यानी कि परिणाम। मतवाले, मतवाले का अर्थ होता है मस्त। पाठ से, अब पाठ से यहाँ पर कुछ क्वेश्चंस दे रखे हैं। देखिए, पहला क्वेश्चन है, राजा घूमने के लिए कहाँ गया? राजा घूमने के लिए कहाँ गया था बताओ? राजा घूमने के लिए जंगल में गया। जंगल में गया था ना? हाँ। अब आगे ख क्वेश्चन है कि गुफा के पास राजा क्यों नहीं रुका? क्योंकि फुगा तोते की बात पकड़ो पकड़ो मत जाने दो राजा को अच्छी नहीं लगी, है ना? अच्छी नहीं लगी थी ना फुगा तोते की बात। उसने कहा पकड़ो पकड़ो मत जाने दो, कि तोते को ने ऐसी बात कही तो फिर वो राजा को अच्छी नहीं लगी और वो वहां पर नहीं रुका, आगे बढ़ गया, है ना। ग क्वेश्चन है, किसने राजा का आदर सत्कार किया? किसने किया था बताओ बच्चों? हम्म, सुगा तोते ने, है ना। तो अब उत्तर लिखेंगे इसका, सुगा नामक तोते ने राजा का आदर सत्कार किया। अब किसने है ना, ये किसने की जगह हम सुगा नामक तोते ने यहाँ लिखेंगे, और बाकी देखो क्वेश्चंस में से ही, क्वेश्चन में से ही है सब, राजा का आदर सत्कार किया। अब आगे घ क्वेश्चन है, इस घटना से राजा ने क्या सीखा? राजा ने सीखा कि अच्छी संगति का फल अच्छा और बुरी संगति का फल बुरा होता है। अब आगे देखिए बच्चों, आगे है आपकी बात, और आपकी बात में भी यहाँ पर क्वेश्चंस दे रखे हैं, है ना। सुगा और फुगा में से आपको किसकी बात अच्छी लगी और क्यों? अब बताओ बच्चों, कहानी ध्यान से सुनी है ना? हाँ, तो बताओ सुगा और फुगा में से आपको किसकी बात अच्छी लगी? हमें सुगा की बात जो है वो अच्छी लगी, सुगा की, है ना, सुगा तोते की बात अच्छी लगी। फिर बताओ क्यों अच्छी लगी? हम्म, बताओ शाबाश। सुगा तोते की बात इसलिए अच्छी लगी हमें क्योंकि सुगा तोता बड़ा ही विनम्र भाव से राजा से बोला था, है ना, और राजा का आदर सत्कार भी किया था और बड़े ही मधुर मीठे शब्दों में बात की थी। तो जो भी मीठे शब्दों में बात करता है उन्हीं की बातें हमें अच्छी लगती है, है ना।
आगे है दोनों तोतों में से आप किसके जैसा बनना पसंद करेंगे? किसके जैसा बनना पसंद करोगे बताओ बच्चों? हम्म सुगा तोते के जैसा, है ना? ओके, वेरी गुड। अब आगे नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि पाठ के आधार पर सही, ये टिक या गलत, यहाँ पर देखो क्रॉस का निशान लगाएं। दो निशान दे रखे ना, सही के निशान पर ऐसे टिक करना है और गलत के निशान पर हमें ऐसे क्रॉस करना है। अब देखो गुफा के पास बरगद का एक पेड़ था, तो बताओ गुफा के पास बरगद का एक पेड़ था क्या? हाँ, तो ये बिल्कुल सही है हमारा, तो हम टिक लगाएंगे, ठीक है। अब आगे देखिए, आगे है पहला तोता राजा को देखकर मीठी आवाज में बोला। पहला तोता राजा को देखकर मीठी आवाज में बोला था क्या? नहीं, मीठी आवाज में नहीं बोला था, है ना। वो तो चिल्लाया था। क्या चिल्लाया था? पकड़ो पकड़ो मत जाने दो, है ना। तो ये हमारा रोंग है, इसलिए हम यहाँ पर क्रॉस का निशान लगाएंगे। अब आगे देखिए, ग वाक्य है यहाँ, साधु ने राजा को प्रणाम किया। साधु ने राजा को प्रणाम किया था? नहीं, राजा ने साधु को प्रणाम किया था, तो इसलिए हमारा ये भी गलत हुआ, क्रॉस कर देंगे। फुगा को डाकू ले गए। फुगा को डाकू ले गए थे या सुगा को बताओ? फुगा को ही लेकर गए थे, है ना। तो ये यहाँ पर बिल्कुल सही वाक्य है, इसलिए इसको हमने टिक कर दिया। आगे है सही शब्दों का चयन करके खाली स्थान भरें। यहाँ पर देखो कुछ शब्द दे रखे हैं, इन शब्दों को यहाँ दिए गए खाली स्थान में हमें लिखना है। और अब बताइए यहाँ पर क्या आएगा? डैश का फल अच्छा होता है। किसका फल अच्छा होता है बच्चों? संगति, अच्छी संगति का फल अच्छा होता है। ये वाली जो है ये यहाँ पर आएगा। क्या आएगा यहाँ पर, क्या लिखेंगे हम? अच्छी संगति का फल अच्छा होता है। आगे है चलते चलते राजा एक डैश में पहुंचा। कहाँ पहुंचा था? आश्रम में पहुंचा था, तो यहाँ पर हम लिखेंगे आश्रम। अब है दोनों तोतों का डैश अलग अलग था। क्या अलग अलग था? स्वभाव। तो यहाँ पर आ जाएगा स्वभाव, दोनों तोतों का स्वभाव अलग अलग था। साधु ने राजा को डैश दिया। साधु ने राजा को क्या दिया था बताओ? आशीर्वाद दिया था, है ना। और ये आशीर्वाद लिखना भी सीखिए बच्चों। ये देखिए आशीर्वाद दिया। पढ़ें, बोलें और लिखें। अब यहाँ पर जितने भी शब्द दे रखे हैं, सबसे पहले आपको पढ़ना है, बोलना है और फिर यहाँ पर लिखना भी है।
अब पढ़ना तो मैं पढ़ाती हूँ आपको, मेरे साथ साथ बोलिएगा और यहाँ पर आपको अपनी बुक में ये सब लिखना है। इसको बोलेंगे आशीर्वाद। क्या बोलेंगे? आशीर्वाद। बोलो आशीर्वाद। और ये क्या है? प्रणाम। क्या है ये? प्रणाम। इसको बोलो विनम्र। क्या है ये? विनम्र। और इसको बोलेंगे हम श्रीमान। दोबारा से बोलो श्रीमान। आश्रम। ये क्या है? आश्रम। ये है संगति। क्या है? संगति। अब है आगे भाषा की बात। मिलते जुलते शब्द लिखें। अब यहाँ देखो मिलते जुलते, जैसे चलते चलते, इस तरह से हमें मिलते जुलते शब्द लिखने हैं और आपके पाठ में ही आए हुए हैं बच्चों ये इस तरह के वर्ड्स आप किताब में देख, अपने इसी पाठ में देखना आपको मिलेंगे। और जैसे कि है पीछे पीछे, यहाँ लिखेंगे हम। और इसके अलावा अलग अलग। और, और देखो पाठ में क्या आया हुआ है बताओ। हाँ, साथ साथ। और इसके अलावा और बताओ, घूमते फिरते, घूमते फिरते। और बताओ बच्चों, पकड़ो पकड़ो, है ना, दो बार आया था ना, पकड़ो पकड़ो। अब आगे है रंग भरे, तो यहाँ पर क्या दे रखा है ये बताओ। एक तोता दे रखा है, है ना। और तोता कैसे रंग का होता है बताओ? तोता ग्रीन कलर का यानी कि हरे रंग का होता है, है ना। तो आपको यहाँ पर तोते में रंग भरना है। ये यहाँ पर चोंच में आप लाल रंग भरेंगे और बाकी तोते में हरा रंग भरेंगे। और यहाँ पर जो ये टहनी दे रखी है ना, इसमें आप ब्राउन रंग यानी कि भूरा रंग भरेंगे। और आपको ये काम खुद ही करना है बच्चों। तो बच्चों फिर मिलते हैं हम एक नई वीडियो में नए लेसन के साथ। तब तक के लिए बाय बच्चों।